मेरा नाम आयूश है और आज हम पढ़ने वाले software engineering में reverse engineering ठीक है reverse engineering दो steps में divide होता है ठीक है पहला step क्या है इसमें अपन abstraction level देखते हैं मन्दब design देखके अपन source code का पता करते हैं ठीक है higher level मतलब higher level of abstraction मतलब क्या होता है कि अपना जो UI होता है न जैसे अगर WhatsApp है तो WhatsApp का UI देखके अपन WhatsApp का source code generate करने की कोशिश करते हैं तो उल्टा जाते है अपन usually पहले source code बनता है फिर design बनती है यहाँ पर पहले जो existing app है मलब है जो भी existing system है उसका अपन design देखते है फिर उसका source code निकालते है ठीक है उसके बाद दूसरा है knowledge and design information is extracted from the source code अब इस source code से अपन नया design जो अप अपन construct करते है जो भी improvements के साथ या अपने brand का अपने system का जो भी अपने design बनाना है वो उस source code से तो पहले अपनने existing system का UI देखके उसका source code निकाला फिर उस source code से अपनने नया design बनाया ठीक है तो यह होता है reverse engineering reverse engineering के purpose है चार purpose है इसके used as a learning tool मतलब इसको अपन कुछ सीखने के ल learning tool use कर सकते है security auditing जब अपन WhatsApp को ऐसा तोडएंगे पीशे जाएंगे तो अपन को पते चालेगा WhatsApp किता secure है तो security auditing हो जाएगी enabling additional features अब अगर उस WhatsApp के source code के बाद अपन को अपना कुछ बनाना है जिसमें अपन को additional features जालना है तो अपन वो additional features भी डाल सकते है ठीक है और developing compatible products cheaper than the currently available in the market तो जो अभी पहले से existing है उसमें वो लोग अपने source code जो उनना genuinely बनाया है वो भी वो लो cost include करते है बट अगर अपन को source code पहले से कहीं मिल रहा है या अपन reverse engineer कर पार रहे है तो अपना जो system generate होगा उसका price अपन कम रख सकते है ठीक है तो इसको याद करने के लिए ticket बना अपने प्रडक्ट्स इन चीपर रेट अब reverse engineering के तीन लेवल्स है तो पहला लेवल है abstraction लेवल यह जो होता है सबसे highest level है highest level मतलब सबसे first level सबसे उपर आता ही है तो सबसे highest level है उसके इसमें क्या करते है अपन information extract करते है source code से जो source code अपन को मिला है उससे अपन information extract करते है और completness में क्या करते है देखते हैं वो अपन को जो source code से information मिली है। वो sufficient है या नही नया बनने के लिए नया software बनाने के लिए वो information जो अपन को मिली है abstraction level से वो sufficient है या नहीं वो complete है या नहीं तो completness अपने देख ली फिर Looks के है यह जो information अपन को मिली है abstraction के बाद यह अपन developer को provide करते है ठीक है तो developer को provide करने का वाला step directionality है check करने वाला complete है या नहीं वो completeness है abstraction level में अपन information abstract करते है source code से ठीक है इसका एक flow chart है reverse engineering का जिसमें हम जो हमारा raw source code है मतलब यहाँ जो dirty source code है जो अपनने generate किया UI देखके उसको अपन refine करते हैं यह जो जो इतने भी boxes है यह सारे processes है और यह जो है यह जो मैंना बिना box के लिखा हुआ है वह यह सारे यह मतलब चीज़ें components है तो raw source code लिया अपन है उसको code refine किया अपन है तो उसके बाद अपन को एक clear source code मिलता है जो इससे quality wise थोड़ा अच्छा होता है फिर इसके बाद अपन abstraction करते हैं ठीक है तो extract abstraction abstraction में अपन तीन major चीज़ abstract करते हैं पहला होता है processing के मतलब जो software है या system है वो काम कैसे करता है उसकी processing अपन abstract करते हैं फिर interface कौन सा component कौन से component के साथ कैसे interfaced है वो और databases कौन से databases यूज हो है system में यह सारे यह तीनों चीज़े abstract करने के बाद अपन को उसकी initial specifications मिलती है मतलब जो था existing software हो कैसे चल रहा था उसके बाद अपन उसको refine करते हैं और simplify करते है refine simplification में अपन इसमें जो initial specifications है उसमें improvement करते हैं अपने additional features डालते हैं and then अपनको एक final specification मिलता है तो thank you so much guys वीडियो देखने के लिए अगर वीडियो पसंद आया तो like करो share करो अपने उन दोस्तों के साथ जो हमारी तरह last moment पर पढ़ते हैं and notes का description link में description box में link दिया गया notes का तो आप हमारे notes भी ले सकते हो और पूरे course के लिए आप last moment utions की website पर भी जा सकते हो www.lastmomentutions.com and thank you so much guys वीडियो देखने के लिए have a great day